सास्टी काल हाई एव्यवन वेलकम टू डेजी रोजी पंजाबी किचन आज यसी बनावांगे पंच रतन नमकीन जो सब नू बेहत पसंद है आज एक खास ट्रीक नाल जाद असी आलू फ्राइ कर दे हां तब बहुत जादा लाल हो जन दे हन ते खान वीच मज़ा नहीं दी है अतन नमकीन बना दे लई मैं अथे ले हन मीडियम साइज दे आलू तुसी इस तो वड़े साइज दे आलू भी ले सकदे हो मार्केट वीच हार साइज दे आलू मिल दे हन सारे आलू आ तो असी चिलके उतार दे जावांगे ते उसनों प्लेट दे विच रख दे बना रही हां 3-4 चिप्स मैं इकठे फड़े हन 2-3 चिप्स या 3-4 चिप्स इकठे जोड़के मैं इस जगातों लंबे-लंबे लच्छे बना दी जावांगी जिस तरह कि तुसी देख रहे हो सारे आलू आ दे लच्छे मैं इस तरह बनावांगी ते उसनों नाल-नाल मैं पा खाले ना हो जान ते साड़ी जड़ी पंच रतन नमकीन है वो बहुत ही वधिया बने ए से तरह पतले पतले चिप्स जोड़ के में इस जंगातों सारे इस दे लंबे लंबे लच्छे बना रहे हो थे नाल नाल इसनू पानी दे वीच पाना इस ना बहुत ज़रूरी है आलू दे लच्छे बनान दा दूसरा तरीका ए है कि असी आलू नू कदुकस करके वी इस दे लंबे लच्छे बना सकते हैं जिस तरह कि तुसी देख रहे हो कि मैं आलू नू कदुकस किता है ते इस दे लंबे लच्छे तियार किते हैं इस त्रीके नालवी आसी बना सकते हैं आलू दे लच्छे आसी दोना त्रीके नाल त्यार कर ले हैं हून वारी है इसनू 5-6 वार पानी विचो तो उन दी आलू दे लच्छे नू 5-6 वार पानी विचो तो मांगे ताकि लच्छेयां दे विच जो स्टार्च है वो चंगी तरह बाहर निकल जाए एही ट्रीक है कि स्टार्च आलू दे लच्छेयां विच बिल्कुल नहीं होनी चाहिए दी जिस नाल असी जद आलू दे लच्छे फ्राई कर दे हां ता बिल्कुल वाइट बननगे अगर अलू दे लच्छेयां विच स्टार्च रह जाए ता वो बिल्कुल लाल हो जान दे हन बिल्कुल सफेद नहीं बन दे एही ट्रीक है कि जो बजार दे पंच रतन नमकीन है बिल्कुल वाइट मिल दी है उस विच स्टार्च बिल्कुल भी नहीं होन दी यसी इसनू 5-6 वार पानी चोतों वागे तुसी देख रहे हो कि पानी बिल्कुल ट्रांस्पेरेंट हो गया है लच्छेयां वीच जरा भी स्टार्च नहीं है असी इसनू 5-6 वार पानी वीच चंगी तरह तोता है हून वारी है इसनू चान न दी उन चान नी वीच पाके इसनू चंगी तरह चान लवागे ताकि इस वीच जरा भी पानी न रहे दूसरे पास से कडाई दे वीच असी तेल नू गरम कीता है गयस नू फूल फ्लेम ते रख्या है कौटन दे कपड़े ते जो लच्छे असी विशाये सन 10-15 मिनट बाद पानी इस विच सुक गया है तेहूं असी इसनो फ्राइ करांगे 4-5 मिनट लई फुल फ्लेम ते 4-5 मिनट लग दे हन लच्छया नो फ्राइ हो न विच तुसी देख सकते हो कि इसनो बहुत ज़्यादा लाल भी नहीं किता ये बिल्कुल वाइट हन तुसी देख रहे हो कि आलू दे लच्छयादा रंग बिल्कुल वाइट है असी इसनो बहुत ज़्यादा लाल भी नहीं किता 4-5 मिनट लई फुल सेकते इसनो फ्राइ किता है क्योंकि इस विच स्टार्च बिल्कुल नहीं है इस करके इस बिल्कुल वाइट बने हन सारे लच्छयादा असी इससे तरह 4-5 मिनट तक फुल सेकते फ्राइ कर दे जावाँगे सारे लच्छयादा असी फ्राइ कर लेया है तुसी देख रहे हो कि इनना दा रंग किनना वाइट है लच्छय फ्राइ करके साइड ते रख दे हाँ अद्धी कोली मूफली दिया गिरिया लेया हन उसनू वी इसी फ्राइ करांगे मूफली दिया गिरिया बहुत जल्दी फ्राइ हो जानदिया हन इस करके इसनू जादा टाइम इसी स्विच नहीं रख आगे एक मिनट तक इसनू कड लवाँगे दास पंदरा बदाम भी असी एक मिनट लई फ्राइ करांगे इसनू भी असी जल्दी निकाल लमांगे जादा टाइम इसनू फ्राइ नहीं करांगे क्योंकि ए भी बहुत जल्दी फ्राइ हो जन्दे हन इससे तरह आसी कजू भी फ्राइ करांगे इसनू भी ज़्यादा देर फ्राइ नहीं करांगे उससे टाइम इसनू निकाल लवांगे आठ दास कड़ी पते भी फ्राइ किते हन इसनू भी उससे टाइम कड लवांगे ज़्यादा टाइम इसनू फ्राइ नहीं करांगे बहुत ही क्रिस्पी आलू दे लच्छे तियार होए हन सारियां चीजान नू फ्राइ कर लेया है हून वारी है इनना नू मिक्स करन दी आलू दे लच्छेयां विच मुफली दियां गिरियां मिक्स करांगे जो असी फ्राइ कितिया हन काज्यू दियां गिरियां जो असी फ्राई कीतियां हन उसनू भी मिक्स करांगे बदाम दियां गिरियां उसनू भी मिक्स करांगे कड़ी पत्ता जो फ्राई कीता है उसनू भी असी मिक्स करांगे उसनू हाथ दे नाल थोड़ा जा मसल के इस विच मिक्स करदवांगे उन असी बनावांगे सुक्के मसाले जो पंच रतन नमकीन दे विच असी पावांगे वन फोर्थ नमक स्वाद अनुसार मैंगो पावडर अद्दा चमच लाल मिर्च पावडर अद्दा चमच चिन्नी पिसी अद्दा चमच इस नू असी मिक्स करआंगे चंगी तरा मिक्स कर लवांगे सुक्के मसाले जो असी त्यार कीते हन सारे मिक्सचर दे उत्ते पावांगे इक चमच नाल या कांटे दी मदद नाल इसनू चंगी तरा मिक्स करांगे ताकि जो मसाले हन वो सारे मिक्सचर दे वीच चंगी तरा मिक्स हो जान पंच रतन नमकीन बनके बिलकुल त्यार है तुसी देख रहे हो कि आलू दे लच्छा दा रंग बिलकुल वाइट है बिलकुल लाल नहीं हो एहन क्योंकि इस वीच स्टार्च बिलकुल नहीं है असी इसनू चंगी तरा पानी विच्चो बार बार तोता है ते इस जी स्टार्च नू कड़ेया है तुसी भी इस तरीके देनाल पंच रतन नमकीन नू बना के जरूर देखना आइम श्योर कि आपनू मेरी एह रेसेपी बहुत ज़्यादा पसांद आई होवेगी अगर आपनू मेरी एह रेसेपी पसांद आई होवे ता मेरी वीडियो नू लाइक टे शेयर जरूर करना चैनल नू सब्सक्राइब जरूर करना